सह्याद्री वाहिनी प्रत्येक घरासाठी घरातल्या प्रत्येकासाठी.
नमस्ते बच्चों, मेरा नाम श्रीमती मालेपाटी लक्ष्मी है। मैं डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के सेकेंडरी स्कूल में हिंदी की शिक्षिका हूँ। आज हम संयुक्त हिंदी के पाठ क्रमांक दो, Khoya Hua Aadami पढ़ने जा रहे हैं। यह पाठ एक कहानी के रूप में है, जिसके लेखक हैं सुशांत सुप्रिय जी। इस पाठ द्वारा लेखक हमें हमारे समाज में निहित कई कुरीतियों के बारे में बताते हुए कहते हैं कि हमें इनमें निहित जो कुरीतियां हैं, जैसे जातिवाद है, अमीरी गरीब है, इन सबको दूर कर एक आदर्श समाज की स्थापना करनी चाहिए। वे कहते हैं कि यदि आदमी सच्चे मन से काम करे और लोगों से प्रेम करे तो वह केवल मनुष्यों से ही नहीं बल्कि पशु पक्षियों से भी आदर प्राप्त कर सकता है। तो देखिए पाठ Khoya Hua Aadami। पाठ शुरू करने से पहले लेखक के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं। सुशांत सुप्रिय जी का जन्म 28 मार्च 1968 को पटना, बिहार में हुआ था। रचना धर्मिता अर्थात विभिन्न प्रकार की रचनाएं करना इनके जीवन का अत्यंत महत्वपूर्ण अंग है। इनकी रचनाएं जीवन की सच्चाइयों व विडंबनाओं का सीधा सीधा साक्षात्कार करवाती हैं। इनकी कहानियों में समाज में निहित विभिन्न कुरीतियों जैसे जातिवाद, अमीरी गरीबी, सांप्रदायिकता आदि के बारे में हमें सजग करती है। हिंदी के अलावा इन्होंने अंग्रेजी व पंजाबी में भी लेखन कार्य किया है। इनकी लगभग 500 रचनाएं विभिन्न जाने माने पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई हैं। इनकी कुछ कृतियां हैं, एक बूंद यह भी जो एक कविता संग्रह है, हत्यारे तथा हे राम कथा संग्रह है और इन गांधी जी's कंट्री जो एक अंग्रेजी कथा संग्रह है। ये इनकी कुछ रचनाएं हैं। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। Khoya Hua Aadami। कई वर्षों की बात है, एक पुराना गांव था। एक आदमी न जाने कहाँ से भटकता हुआ दूर दराज के उस गांव में आ पहुंचा था। गांव के कुत्तों ने भी जब चीथड़ों में लिपटे उस अजीब आदमी को देखा तो उन्हें वह कोई पागल लगा। वे उस पर बेतहाशा भौंकने लगे। गांव के बच्चे खेल रहे थे। कुत्तों की देखा देखी गांव के बच्चे भी पूरी दोपहर उससे छेड़ते और तंग करते रहे। आश्चर्य की बात यह थी कि वह आदमी उन बच्चों को कुछ बोल नहीं रहा था।
यह कहानी कई वर्षों पहले एक पुराने से गांव में घटी थी। उस गांव में एक दिन न जाने कहाँ से भटकता हुआ उस दूर दराज के अर्थात दूर तक फैले उस गांव में आ गया था। वह आदमी चीथड़ों में लिपटा था। चीथड़ों का अर्थ है फटे पुराने कपड़े, मतलब उस आदमी ने फटे पुराने कपड़े पहने थे। जब गांव के कुत्तों ने उस अजीब से आदमी को देखा तो उन्हें वह कोई पागल सा लगा, इसलिए वे उस पर बेतहाशा अर्थात जोर जोर से भौंकने लगे। अक्सर आपने देखा होगा कि जब कुत्ते किसी अजनबी को देखते हैं तो उस पर भौंकने लगते हैं। गांव के कुत्ते भी ऐसा ही करने लगे और कुत्तों की देखा देखी गांव के बच्चे भी सारी दोपहर उसके पीछे पीछे घूमते, उसे छेड़ते और तंग करते रहे। किंतु अचरज की बात थी, आश्चर्य की बात थी कि वह आदमी उन बच्चों को कुछ भी नहीं बोल रहा था। बच्चे उसे तंग कर रहे थे, परंतु उसने उन्हें एक बार भी नहीं डांटा। संयोग से किसी भले आदमी ने गांव के बच्चों को उस पर पत्थर फेंकते हुए देख लिया। जब वह भला आदमी उस आदमी के करीब गया तो उसके चेहरे पर मौजूद खोएपन के भाव के बावजूद उसे उसमें गरिमा के चिन्ह दिखे। यह आदमी पागल नहीं हो सकता, उसने सोचा। गांव के उस आगंतुक भले व्यक्ति ने उस आदमी से उसका नाम पता पूछा, पर वह कोई उत्तर नहीं दे सका। वह केवल इतना बोल पाया, शायद मैं खो गया हूँ। यह सुनते ही गांव के उस भले व्यक्ति ने निश्चय किया कि वे सब उसे Khoya हुआ आदमी कहकर बुलाएंगे। गांव के बच्चे उस आदमी को बहुत तंग कर रहे थे, उस पर पत्थर फेंक रहे थे। जब बच्चे ऐसा कर रहे थे, संयोग से अर्थात भाग्यवश एक अच्छे आदमी ने उन बच्चों को देख लिया। वह भला आदमी उस खोए हुए आदमी के करीब अर्थात पास पहुंचा। उसने जब खोए हुए आदमी को ध्यान से देखा तो पाया कि उसके चेहरे पर एक खोएपन का भाव तो था ही, उसके साथ साथ गरिमा अर्थात गौरव के चिन्ह भी थे। उस व्यक्ति का चेहरा देखकर कोई भी उसे पागल नहीं कह सकता था। यही उस भले आदमी ने भी सोचा। उस आगंतुक अर्थात अतिथि ने उस आदमी से उसका नाम पता पूछा, किंतु वह आदमी कोई उत्तर न दे पाया। उसने केवल इतना ही कहा कि वह शायद खो गया है। यह सुनने के बाद उस भले व्यक्ति ने निश्चय किया कि वे सब उसे Khoya हुआ आदमी कहकर बुलाएंगे। Khoya हुआ आदमी इतना खोया था, इतना खोया था कि उसकी पूरी स्मृति का लोप हो चुका था। उसके जहन से उसका नाम और पता पूरी तरह खो चुके थे। न उसे अपनी जाति पता थी, न तो अपना धर्म।
लेकिन अपने खोएपन में भी उसमें परिचित जैसे कुछ था जो उसे अपना सा बना रहा था। लिहाजा जब उसे गांव के अन्य लोगों के पास ले जाया गया तो उसे देखते ही सभी एक स्वर में बोल उठे, अरे यह खोया हुआ आदमी तो बेहद अपना सा लग रहा है। उन्होंने उसे अपने ही गांव में रख लेने का फैसला किया। वह आदमी भी उस गांव में रहने के लिए तैयार हो गया। खोया हुआ आदमी इतना खोया था कि उसकी स्मृति अर्थात याददाश्त पूरी तरह से लोप हो चुकी थी। मतलब उसकी याददाश्त पूरी तरह खो चुकी थी। उसके जहन से मतलब उसकी समझ या बुद्धि से उसका नाम व पता खो चुके थे। उसे न तो अपनी जाति याद थी न ही धर्म, किंतु उस खोएपन में भी वह सभी को परिचित सा लग रहा था, अपना सा लग रहा था। इसलिए जब उस भले आदमी ने उसे गांव से मिलाया तो उन्हें भी वह अपना सा लगा। गांव वालों ने उसे अपने ही गांव में रखने का फैसला किया। वह आदमी भी उस गांव में रहने के लिए तैयार हो गया। खोए हुए आदमी की आवाज़ बहुत ही मधुर थी। कभी-कभी वह अपनी सुरीली आवाज़ में कोई पुराना गीत गाता था। उस गांव की गाय भैंसें उसके गीत की स्वर लहरियों से मंत्रमुग्ध होकर ज्यादा दूध देने लगती। गांव के बच्चे उसका गीत सुनकर उसकी ओर खिंचे चले आते। गांव के बड़े बुजुर्गों को भी उसके गीत उनकी युवावस्था के सुंदर अतीत की याद दिलाते। खोए हुए आदमी की आवाज़ बहुत ही मीठी थी। कभी-कभी अपनी सुरीली आवाज़ में वह पुराने गीत भी गाता। उसकी मधुर आवाज़ से न केवल इंसान बल्कि जानवर भी मंत्रमुग्ध हो जाते, अर्थात सम्मोहित हो जाते। खोए हुए आदमी की स्वर लहरियों से मोहित होकर गाय भैंस ज्यादा दूध देने लगती थी। बच्चे भी उसका गीत सुनकर मोहित हो जाते थे और उसकी ओर खिंचे चले जाते थे। गांव के बड़े बुजुर्ग भी उसका गीत सुनकर मोहित हो जाते और अपनी युवावस्था अर्थात अपनी जवानी के दिन याद कर सुंदर अतीत अर्थात अपने बीते हुए समय में खो जाते। गांव के लोगों ने पाया कि जब से खोया हुआ आदमी वहां आया था, गांव के फूल और सुंदर लगने लगे थे। गांव की तितलियां ज्यादा मोहक लगने लगी थी। गांव के जुगनू ज्यादा रोशन लगने लगे थे। गांव के बच्चे भी ज्यादा खुश रहने लगे थे, क्योंकि बच्चों को वह सम्मोहित कर देने वाले कमाल के गीत सुनाता था। गांव के कुत्ते अब उसके सगे हो गए थे। वे उसके आसपास ऐसे चलते जैसे उसे गार्ड ऑफ ऑनर दे रहे हों। खोए हुए आदमी के गांव में आने के बाद गांव में बहुत अच्छे परिवर्तन हुए थे। जब से वह गांव में आया था, गांव में अधिक फूल खिलने लगे थे। वे ज़्यादा सुंदर लगने लगे थे। तितलियां और अधिक मोहक और रंग बिरंगी लगने लगी थीं। जुगनू, जो एक प्रकार का कीड़ा होता है जो रात में रोशनी देता है, और ज़्यादा रोशन लगने लगा था।
आप चित्र में देख सकते हैं कि कैसे जुगनू प्रकाशित हो रहा है और रात में उजाला फैला रहा है। इतना ही नहीं, गांव के बच्चे भी बहुत आनंदित व खुश रहने लगे थे, क्योंकि खोया हुआ आदमी उन्हें मोहित करने वाले अत्यंत मधुर व सुरीले गीत गाकर सुनाता था। गांव के कुत्ते जो पहली बार जब उन्होंने उसे देखा था बेतहाशा भौंक रहे थे, अब उसके मित्र व रक्षक बन गए थे। वे उसके आसपास ऐसे चलते जैसे गार्ड ऑफ ऑनर दे रहे हो। गार्ड ऑफ ऑनर का अर्थ है सम्मानार्थक सैनिक सलामी। यह सैनिकों द्वारा किसी खास अवसर पर किसी बहुत ही खास व्यक्ति को दी जाती है। आपने देखा होगा 26 जनवरी या 15 अगस्त को हमारे सैनिक हमारे राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री और अन्य मुख्य अतिथियों को सलामी देते हैं। वैसे ही गांव के कुत्ते भी खोए हुए आदमी को सलामी देते थे। उन्हीं दिनों गांव की एक वृद्धा को सपना आया कि वह खोया हुआ आदमी दरअसल उसका ही बेटा था जो बचपन में कहीं खो गया था। वह एक गरीब स्त्री थी जो घास काटकर, उपले थापकर और पेड़ पौधे की लकड़ियां इकट्ठा कर अपना जीवन चलाती थी। उस खोए हुए आदमी ने खुशी खुशी उस वृद्धा को अपनी माँ मान लिया और उसके साथ रहने लगा। खोए हुए आदमी ने अपनी माँ की इतनी सेवा की कि वृद्धा को लगा कि उसका जीवन धन्य हो गया। खोया हुआ आदमी गांव वालों से बहुत हिल मिल गया था। वह सभी को अपना समझता था। उस गांव में एक वृद्धा अर्थात बूढ़ी महिला रहती थी जिसका बेटा बचपन में खो गया था। उसे एक दिन सपना आया कि वह खोया हुआ आदमी उसका खोया हुआ बेटा था। वह बूढ़ी स्त्री बहुत गरीब थी और उसका कोई सगा संबंधी नहीं था। वह घास काटकर उपले अर्थात गाय भैंस आदि के गोबर के सूखे टुकड़े जो जलाने के काम आते थे उन्हें थाप कर वह पेड़ पौधों की लकड़ियां जमा कर थोड़े बहुत पैसे कमा लेती थी। जब उस बूढ़ी स्त्री ने खोए हुए आदमी को अपना बेटा माना तो उसने भी खुशी खुशी उसे अपनी माँ मान लिया और उसके साथ रहने लगा। खोए हुए आदमी ने उस वृद्धा की बहुत सेवा की। वह वृद्धा ऐसा नेक बेटा पाकर बहुत खुश हो गई। उसे लगा जैसे उसका जन्म धन्य हो गया हो। धीरे धीरे गांव वालों को खोए हुए आदमी के कई गुणों के बारे में पता चलने लगा। वह पशु पक्षियों से बातें करता प्रतीत होता। लगता था जैसे वह पशु पक्षियों की भाषा जानता हो। वह आंधी, तूफान, चक्रवात आने, ओले पड़ने या टिड्डियों के हमले के बारे में गांव वालों को पहले ही आगाह कर देता।
उसकी भविष्यवाणी के कारण गांव वाले मुसीबतों से बच जाते। जैसे जैसे समय बीतता गया, गांव वालों को खोए हुए आदमी के गुणों के बारे में पता चलने लगा। उन्हें लगने लगा कि वह पशु पक्षियों की भाषा जानता है। ऐसा प्रतीत होता जैसे वह उनसे बातें कर रहा हो। वह गांव वालों को विभिन्न प्राकृतिक आपदाएं जैसे आंधी या तूफान का आना, चक्रवात यानी बवंडर का आना, ओले पड़ना आदि के बारे में गांव वालों को आगाह अर्थात सचेत कर देता था। वह टिड्डियों के हमले के बारे में भी गांव वालों को सचेत कर देता था। टिड्डियां एक प्रकार के कीड़े होते हैं जो झुंड में फसलों पर हमला करते हैं और उनका नाश करते हैं। आप चित्र में देख सकते हैं कैसे ये झुंड में आते हैं और फसलों का नाश करते हैं। हाल ही में टिड्डियों ने भारत के कुछ राज्यों जैसे राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश पर हमला किया था। इनसे फसलों को बहुत नुकसान पहुंचता है, किंतु खोए हुए आदमी की भविष्यवाणी के कारण गांव वाले इन मुसीबतों से होने वाले नुकसान से बच जाते थे। खोया हुआ आदमी हर प्रकार से गांव वालों की मदद कर रहा था। एक बार गांव में सूखे की स्थिति उत्पन्न हो गई तो खोए हुए आदमी ने आकाश की ओर देखकर न जाने किस भाषा में किस देवता से प्रार्थना की। कुछ ही समय बाद गांव में मूसलाधार बारिश होने लगी। सूखी प्यासी मिट्टी तृप्त हो गई। बच्चे बड़े सभी इस झमाझम बारिश में भीगने का भरपूर आनंद लेने लगे। उस दिन से खोए हुए आदमी गांव में सबका चहेता हो गया था। एक बार गांव में सूखा पड़ गया। गांव वाले बहुत परेशान थे। फसलें सूख रही थी, नदी नाले भी सूख रहे थे। ऐसी स्थिति में खोए हुए आदमी ने आकाश की ओर देखकर न जाने कौन सी भाषा में किसी देवता से प्रार्थना की। कुछ ही देर में गांव में मूसलाधार बारिश अर्थात भीषण व तीव्र रूप से बारिश शुरू हो गई। धरती जो सूखी प्यासी थी तृप्त हो गई, उसकी प्यास बुझ गई। बच्चे व बड़े खुशी से उस बारिश में भीगने का भरपूर आनंद लेने लगे। इस घटना के बाद खोया हुआ आदमी सबका प्रिय व चहेता बन गया था। गांव के किनारे कुछ घर दलितों के थे और कुछ मुसलमानों के। गांव की कुछ जाति के लोग उनसे अलग रहते थे। खोए हुए आदमी ने दलितों और मुसलमानों से भी मित्रता कर ली थी। वह दैनिक कामों में उनकी मदद कर देता, उनके कर्तव्य समझाता, उन्हें उनके अधिकारों के बारे में बताता। देखते ही देखते गांव के दलित अपने हक की मांग करने लगे। गांव के बाहर कुछ दलितों व मुसलमानों के घर थे। उन्हें गांव से अलग रखा गया था, किंतु खोए हुए आदमी ने उनसे भी दोस्ती कर ली। वह उनके रोजमर्रा के कामों में उनकी मदद करता, वह उन्हें उनके अधिकार व कर्तव्य समझाता। इससे दलितों व मुसलमानों में जागृति आई और वे भी अपना हक मांगने लगे। उधर गांव के बड़े बूढ़ों पर भी खोए हुए आदमी के समझाने का असर हुआ।
धीरे धीरे दलितों का शोषण बंद हो गया। आपसी भाईचारा बढ़ने लगा। गांव के सभी जाति धर्म के लोग, हिंदू और मुसलमान, मिलजुल कर ईद और होली दिवाली मनाने लगे। इस तरह गांव में सांप्रदायिकता और जातिवाद को दूर करने में खोए हुए आदमी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सभी प्रकार के झगड़े टंटे समाप्त हो गए। यदि कोई विवाद होता भी तो बैठकर वे आपस में निपटा लेते। खोए हुए आदमी ने एक तरफ दलितों व मुसलमानों को अपने अधिकारों के बारे में समझाया और दूसरी तरफ उसने गांव के बड़े बूढ़ों को भी समझाया कि मुसलमानों व दलितों का शोषण करना ठीक नहीं है। इससे धीरे धीरे उनका शोषण बंद हो गया। धीरे धीरे लोगों में आपसी भाईचारा बढ़ने लगा। गांव के सभी जाति व धर्म के लोगों में भेदभाव मिट गए। हिंदू मुसलमान भी मिलजुल कर ईद, होली व दिवाली मनाने लगे। इस तरह से गांव में सांप्रदायिकता व जातिवाद खत्म हो गया। सांप्रदायिकता का अर्थ है अपने संप्रदाय या धर्म को श्रेष्ठ मानते हुए दूसरे संप्रदाय या धर्म को गलत ठहराना। इन कुरीतियों का नाश करने में खोए हुए आदमी ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इस प्रकार से सभी झगड़े टंटे समाप्त हो गए। यदि कोई भी विवाद पैदा होता तो गांव वाले आपस में बैठकर निपटा लेते। उसके आने से गांव में एक और बदलाव आया। पहले गांव में स्त्रियों की दशा ठीक नहीं थी। खोए हुए आदमी ने स्त्रियों को अपने अधिकारों के लिए लड़ना सिखाया। गांव की सभी स्त्रियां पुरुषों की जातियों के खिलाफ एकजुट हो गईं। खोए हुए आदमी के समझाने का असर भी हुआ। धीरे धीरे स्त्रियों के विरुद्ध अत्याचार समाप्त हो गए। उन्हें भी सम्मान मिलने लगा और वे भी बड़ों की बातों को महत्व देने लगी। खोए हुए आदमी के गांव में आने से कई बदलाव आए। उसने न केवल सांप्रदायिकता व जातिवाद खत्म किया, बल्कि गांव की स्त्रियों की भी दशा सुधारी। गांव के स्त्रियों की दशा ठीक नहीं थी। उन्हें समान अधिकार नहीं दिए गए थे। पुरुष उन पर ज्यादतियां अर्थात अन्याय करते थे। खोए हुए आदमी ने गांव की स्त्रियों को अपने अधिकारों के लिए लड़ना सिखाया। इससे स्त्रियां पुरुषों के शोषण के खिलाफ एकजुट हो गई। खोए हुए आदमी ने गांव वालों को समान अधिकारों के बारे में समझाया। इससे धीरे धीरे स्त्रियों के खिलाफ अत्याचार समाप्त हो गए। उन्हें भी पुरुषों के समान सम्मान मिलने लगा। स्त्रियां भी बड़े बुजुर्गों की बातों को महत्व देने लगी और उनका सम्मान करने लगी। इस गांव से करीबी कस्बे की दूरी तीन दिन की थी। गांव में खेती की जमीन तो थी, पर कभी अच्छा बीज नहीं मिलता तो कभी खाद नहीं मिलता। खोए हुए आदमी ने गांव वालों को प्रेरित किया कि वे गांव में ही अच्छे बीज और जैविक खाद की दुकान खोल ले। वह खुद लोगों के खेत में मेहनत करता, खेतीबाड़ी में उनकी मदद करता। खोया हुआ आदमी इस गांव को हर प्रकार से सक्षम व आत्मनिर्भर बनाना चाहता था। इस गांव में खेती के लिए जमीन तो थी, किंतु अच्छे बीज व खाद नहीं मिलते थे।
उसके लिए गांव वालों को पास के कस्बे में जाना पड़ता था। वह कस्बा गांव से तीन दिन की दूरी पर था, इसलिए गांव वालों को समय पर खाद व बीज नहीं मिलते थे। इससे उनका नुकसान हो रहा था। इसलिए खोए हुए आदमी ने गांव वालों को प्रेरित किया, अर्थात प्रेरणा दी कि गांव वाले खुद अच्छे बीज व जैविक खाद की दुकान खोले। खोया हुआ आदमी खुद लोगों के खेत में काम करता पर लोगों की खेती बाड़ी के कामों में मदद करता। गांव वाले भी खूब परिश्रम करने लगे। उसकी मेहनत गांव वालों के लिए खुशहाली ले आई। गांव के पेड़ फलों से लद गए, खेतों में फसलें लहलहाने लगी, मौसम अच्छा बना रहा। गांव वालों ने इन सबका श्रेय खोए हुए आदमी को दिया। उन्हें लगा जैसे उसकी उपस्थिति में बरकत थी। धीरे धीरे वह पूरे इलाके में लोकप्रिय हो गया। पड़ोस के अन्य गांवों के लोग भी उसके प्रशंसक बन गए। खोए हुए आदमी को मेहनत कर देख गांव वाले भी प्रेरित होते थे। वे भी बहुत मेहनत करने लगे। इससे गांव में खुशहाली आई। गांव के पेड़ फलों से भर गए, खेतों में फसलें लहलहाने लगी, मौसम सुहाना बना रहा। इस खुशहाली का श्रेय सभी ने खोए हुए आदमी को दिया। गांव वालों को लगता था कि गांव में जो बरकत थी, अर्थात जो वृद्धि थी, वह खोए हुए आदमी की वजह से थी। धीरे धीरे खोया हुआ आदमी सारे इलाके में लोकप्रिय हो गया। इस गांव में ही नहीं, खोया हुआ आदमी अन्य गांवों में भी मशहूर हो गया। लोग उसके गुणों के प्रशंसक बन गए। वे उसकी तारीफ करते नहीं थकते थे। शुरू शुरू में लोग उसे प्रश्नवाचक निगाहों से देखते थे, पर खोए हुए आदमी का चेहरा इतना विश्वसनीय और उसका व्यवहार इतना सरल और सहज था कि धीरे धीरे उसके आलोचक भी उसके प्रशंसक में बदल गए। लोगों को लगता था कि उसके पास कोई जादुई शक्ति है जिससे वह आसानी से समस्याओं के हल ढूंढ लेता है। हालांकि खोए हुए आदमी ने हमेशा इस बात का खंडन किया। वह हर सफलता गांव वालों के कठिन परिश्रम के परिणाम बताता था। वह लोगों से कहता, आप सबके पास भी वही शक्तियां हैं। खुद को पहचानो, अपनी ऊर्जा को रचनात्मक और सकारात्मक कामों में लगाओ, जुड़ो और जोड़ो। इस तरह खोए हुए आदमी ने इलाके के लोगों में नया विश्वास भर दिया। लोगों में नया जोश, नया उत्साह आ गया। जब खोया हुआ आदमी पहली बार गांव आया था, लोग उसे प्रश्नवाचक निगाहों से देखते थे, उस पर भरोसा नहीं करते थे। उन्हें उस पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। किंतु खोए हुए आदमी का चेहरा इतना विश्वसनीय अर्थात विश्वास करने योग्य था उसका व्यवहार इतना सरल और सहज था कि धीरे धीरे उसके आलोचक अर्थात उसकी निंदा या बुराई करने वाले भी उसके प्रशंसक अर्थात उसकी प्रशंसा करने वाले बन गए। खोए हुए आदमी के पास हर समस्या का हल था, इसलिए लोगों को लगता कि उसके पास कोई जादुई शक्ति है जिससे वह हर समस्या का हल चुटकी बजाकर निकाल लेता था। किंतु खोए हुए आदमी ने कभी भी इस बात का समर्थन नहीं किया। वह हमेशा यही कहता कि गांव का विकास गांव वालों के मेहनत व कठोर परिश्रम का परिणाम है। वह लोगों से अपनी शक्तियां पहचानने को कहता। वह लोगों को समझाता कि सभी के पास वही शक्तियां हैं। वह लोगों को अपनी ऊर्जा, अपनी शक्ति रचनात्मक व सर्जनात्मक और सकारात्मक अर्थात सार्थक व उपयोगी कामों में लगाने की सलाह देता। वह लोगों को जुड़ने व जोड़ने की सलाह देता। वह लोगों से आपसी मनमुटाव व भेदभाव मिटाकर एक होने की सलाह देता। खोए हुए आदमी की इन बातों से लोगों में नया विश्वास व उत्साह भर गया था। उनमें परिश्रम करने का उत्साह पैदा हो गया था। पर अंत में वह दिन भी आ पहुंचा। एक रात मौसम बेहद खराब हो गया। बादलों की भीषण गड़गड़ाहट के साथ आकाश में बिजली कड़कने लगी। तभी कई सूर्यों के चौंधिया देने वाले प्रकाश ने रात में दिन का भ्रम उत्पन्न कर दिया। एक रात कुछ ऐसा हुआ जिससे सारा गांव घबरा उठा। उस रात मौसम बहुत खराब था। बादलों में तेज गड़गड़ाहट के साथ आसमान में बिजली चमकने लगी थी। अचानक इतना उजाला हुआ, ऐसा लग रहा था मानो कई सूर्य एक साथ चमक रहे थे। उस तेज प्रकाश से ऐसा लगने लगा जैसे रात में दिन हो गया हो। फिर वज्रपात जैसी भयावह गड़गड़ाहट के साथ गांव में कहीं बिजली गिरी। लोग अपनी सांसों की धुकधुकी के बीच अपने अपने घरों में दुबके हुए थे। सारी रात मौसम बौराया रहा। लोगों का कहना है कि उस रात गंधक की तेज गंध पूरे गांव में फैल गई थी और मकानों की खिड़कियों, दरवाजों की झिर्रियों में से घुसकर यह भी सभी घरों में समा गई थी। बाद में पता चला कि यह शहर के कारखानों से गैस रिसाव एवं विस्फोट का दुष्परिणाम था। उस चौंधिया देने वाली रोशनी के बाद वज्रपात जैसी भयावह गड़गड़ाहट के साथ गांव में कहीं बिजली गिरी। बच्चों, अक्सर हमने देखा है कि बिजली गिरने के पहले आसमान में बहुत भयंकर व जोरों की आवाज होती है। वज्रपात का अर्थ है बिजली का गिरना। उस रात उस गांव में भी कहीं बिजली गिरी थी और आपको पता है कि जहां बिजली गिर गिरती है वहां सब कुछ नष्ट हो जाता है। डर के मारे लोगों की सांसें तेज चलने लगी थी। वे घबराकर अपने अपने घरों में छिपकर बैठे हुए थे। सारी रात मौसम बौराया रहा, अर्थात पागल सा हो गया था।
तेज हवाएं चल रही थी, मूसलाधार बारिश हो रही थी, बिजली कड़क रही थी। लोगों का कहना था कि उस रात गंधक अर्थात एक तेज गंध वाला खनिज पदार्थ जो दवा बारूद बनाने के काम आता है, उसकी गंध सारे गांव में फैल गई थी। गांव के मकानों की खिड़कियों व दरवाजों की झिरियों में से घुसकर वह गंध घरों में समा गई थी। बाद में लोगों को पता चला कि इस गंध का कारण शहर के एक कारखाने में हुए गैस रिसाव व विस्फोट था। इसी कारण गांव में गंधक की तेज गंध फैल गई थी। सुबह जब मौसम साफ हुआ तब गांव वालों ने पाया कि वह खोया हुआ आदमी अब उनके बीच नहीं था, वह गायब हो चुका था। गांव वालों ने उसे बहुत ढूंढा पर उसका कोई पता नहीं चला। न जाने उसे जमीन निगल गई थी या आसमान खा गया था। उसकी तलाश में आसपास के गांव में गए सभी लोग खाली हाथ लौट आए। गांव की गलियां उसके बिना बेचैन लगे। गांव के कुत्तों की आंखों में भी आंसू थे। सुबह होने पर मौसम साफ हुआ। लोग अपने अपने कामों में लग गए, किंतु उन्होंने पाया कि खोया हुआ आदमी उनके बीच नहीं था, वह कहीं गायब हो गया था। गांव वालों ने चप्पा चप्पा छान मारा, किंतु उसका कोई पता न चला। न जाने उसे जमीन निगल गई थी या आसमान खा गया था। जमीन का निगल जाना या आसमान का खा जाना यह एक मुहावरा है जिसका अर्थ है लापता हो जाना। गांव वालों ने उसे आसपास के गांवों में भी खोजा, लेकिन वे सभी खाली हाथ लौट आए। खाली हाथ लौटना भी एक मुहावरा है जिसका अर्थ है कुछ भी न पाना। गांव वाले बहुत दुखी थे। खोए हुए आदमी के खोने का असर न केवल गांव वालों पर पड़ा था, किंतु उसका असर गांव की गलियों, यहाँ तक कि गांव के कुत्तों पर भी पड़ा था। गांव की गलियां बेचैन लग रही थी। गांव के कुत्ते भी उसकी याद में आंसू बहा रहे थे। खोए हुए आदमी के न मिलने से गांव के बड़े बुजुर्ग, बच्चे, यहाँ तक कि कुत्ते भी बड़े दुखी हो गए थे। वे खोए हुए आदमी व उसके द्वारा किए गए अच्छे काम, उसका सरल व सहज स्वभाव भुला नहीं पा रहे थे। उन्होंने उसकी याद में गांव के बीचों बीच एक मूर्ति स्थापित कर दी। पंचायत की सभी बैठकें इसी मूर्ति के पास होने लगी। गांव वालों ने प्रण अर्थात शपथ लिया कि वे खोए हुए आदमी द्वारा दिखाए गए सतमार्ग पर चलेंगे। आज भी जब कोई उस गांव में जाता है तो खोए हुए आदमी की मूर्ति देख सकता है। लेकिन आपको असली बात बताना तो मैं भूल ही गया। खोए हुए आदमी के गायब होने के कुछ समय बाद जब जनगणना अधिकारी जनगणना के काम से इस गांव में पहुंचे तो किसी को भी न तो अपनी जाति याद थी, न अपना धर्म याद था। धर्म और जाति के बारे में उनकी स्मृतियां उस खोए हुए आदमी के साथ ही जैसे सदा के लिए खो चुकी थी। काश अपने गांव शहर में हमें भी ऐसा खोया हुआ आदमी मिल जाता।
तो बच्चों, लेखक अंत में कहते हैं कि किस प्रकार खोए हुए आदमी ने उस गांव को एक आदर्श गांव में बदल दिया था। उसने उस गांव को पूरी तरह से बदल दिया। एक बार जनगणना के अधिकारी जब जनगणना अर्थात लोगों की संख्या गिनने उस गांव में पहुंचे तो उन्होंने पाया कि उस गांव के किसी भी व्यक्ति को न तो अपने धर्म का या पता था, न ही अपनी जाति का। उन्हें कुछ भी याद नहीं था। धर्म व जाति के बारे में उनकी स्मृतियां अर्थात यादें जैसे खो चुकी थी और वे सब जो है खोए हुए आदमी के साथ ही खो गई थी। उस गांव के लोग अब धर्म व जाति भुलाकर एकजुट होकर रह रहे थे। वह अब एक आदर्श गांव बन गया था। लेखक चाहते हैं कि ऐसा खोया हुआ आदमी हर गांव व शहर में हो, ताकि लोग अपने धर्म व जाति को भुलाकर एकजुट होकर खुशी खुशी रहें। तो बच्चों, ये था पाठ Khoya Hua Aadami। तो बच्चों, देखा आपने किस प्रकार एक व्यक्ति ने एक ऐसे गांव को जो कई प्रकार की कुरीतियों से ग्रस्त था, उसे एक आदर्श गांव में बदल दिया। तो हमें भी धर्म व जाति के नाम पर दीवारें नहीं खड़ी करनी चाहिए और एकजुट होकर हमारे देश के विकास के लिए काम करना चाहिए। धन्यवाद।